प्रदूषण की रियल टाइम इंफॉर्मेशन के लिए आज ही Skymet AQI app download करें और अपनों की सेहत का रखें ख्याल।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Skymet Weather, मैं हूं महेश पलावत। यह है देश भर का मौसम अपडेट और पूर्वानुमान। तो well marked low pressure area बन चुका है बंगाल की खाड़ी में, जो काफ़ी दिनों के बाद हमने देखा है कि एक बार फिर well marked low pressure area बना है और हो सकता है कि ये डिप्रेशन में भी तब्दील हो जाए, यानी कि ये काफ़ी अच्छा वेदर सिस्टम बना है और ये जो वेदर एक्टिविटी है ये लगातार पूरे मध्य भारत को बढ़ती रहेंगी। इस इलाके में काफ़ी अच्छी बारिश रहेगी। अगर पूर्वी भारत की बात करें तो पूर्वी भारत में अभी भी अगले दो या तीन दिनों के दौरान बारिश की गतिविधियां काफ़ी ज़्यादा कम रहने वाली हैं। हालांकि हल्की बारिश कुछ इलाकों में हो सकती है, खास करके पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड के साथ साथ पश्चिम बंगाल के कुछ इलाकों में छुटपुट बारिश की गतिविधियां ही रहेंगी। भारी बारिश की संभावना इन इलाकों में नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि जो मानसून ट्रफ है उसका जो पूर्वी सिरा है वो अब दक्षिण की तरफ सिमट गया है, सरक गया है, क्योंकि ये low well marked low pressure area बना है। जब भी कोई बड़ा वेदर सिस्टम बनता है तो उसकी तरफ से जो हल्के वेदर सिस्टम है वो उसकी तरफ चले जाते हैं और जो नमी वाली हवाएं थीं जो लगातार नमी बढ़ा रही थीं, हालांकि वो अभी भी पूर्वी और दक्षिण पूर्वी दिशा से बंगाल की खाड़ी से नमी आ रही है, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा इजाफा नहीं है और हवाएं ऊपर नहीं उठ रही हैं, इसलिए बारिश इस इलाके में काफ़ी कम रहेगी। और पूर्वोत्तर राज्यों में भी कम से कम 14 सितंबर तक बारिश की गतिविधियों में कमी बनी रहेगी। 15 सितंबर से उस इलाके में बारिश की गतिविधियां बढ़ेंगी। शुरुआती दौर में मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा में बारिश बढ़ेगी। उसके बाद धीरे धीरे मेघालय, असम, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड के इलाकों में भी बारिश की गतिविधियां बढ़ जाएंगी। उत्तर भारत में अभी भी बारिश की गतिविधियां पैची ही हैं, यानी कि रुक रुक करके कुछ इलाकों में बौछारें गिर रही हैं। लगातार जो बारिश होती है वो नहीं हो रही है, क्योंकि जब तक जो पिछली बार बारिश हुई थी वो साइक्लोनिक सर्कुलेशन और ट्रफ रेखा दोनों के कॉम्बिनेशन से हुई थी और इस समय ट्रफ रेखा दिल्ली के दक्षिण में बनी हुई है, यानी मध्य भारत के ऊपर ही बनी हुई है, इसीलिए इस इलाके में भारी बारिश की संभावना नहीं है। और पंजाब के कुछ भागों में और हरियाणा के साथ साथ पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश जारी रहेगी। दिल्ली एनसीआर में भी अगले दो दिनों के दौरान हमें उम्मीद है कि बारिश की गतिविधियां बहुत ज़्यादा भारी नहीं होंगी, लेकिन रुक रुक करके कुछ स्थानों पर बारिश की गतिविधियां होती रहेंगी, जिससे कि मौसम थोड़ा सुहावना बना रहेगा। अगले 24 घंटों के दौरान ये उत्तराखंड, हिमाचल और जम्मू कश्मीर में बारिश की गतिविधियां अच्छी रहने की संभावना है। उसके बाद थोड़ी सी कमी आ सकती है। लद्दाख में हल्की बारिश ही नज़र आएगी। अगर मध्य भारत की बात करें तो अब मध्य भारत में आप देखेंगे कि जो एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन है वो गुजरात के आसपास पहुंचा हुआ है और एक well marked low pressure area बना हुआ है और इन दोनों वेदर सिस्टम के बीच में एक ट्रफ रेखा जा रही है। तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि डम्बल इफेक्ट आप देख सकते हैं कि एक जैसे डम्बल का शेप होता है उस तरह का ये वेदर सिस्टम बन गया है। तो जब इस तरह का वेदर सिस्टम बनता है तो बारिश काफ़ी अच्छी होती है और जिस जगह पर दो वेदर सिस्टम है, जो एक बंगाल की खाड़ी के आसपास बना हुआ है। ये उड़ीसा, छत्तीसगढ़, इन सारे इलाकों में अच्छी बारिश देगा। गुजरात और राजस्थान के साथ साथ मध्य प्रदेश में जहां से ट्रफ रेखा निकल रही है, इस इलाके में भी भारी बारिश जारी रहेगी। यानी कि उड़ीसा से लेकर के राजस्थान और गुजरात तक मध्य प्रदेश होते हुए और छत्तीसगढ़ होते हुए बारिश की गतिविधियां काफ़ी अच्छी रहने वाली हैं। और विदर्भ वगैरह में भी हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। हालांकि बारिश का जो मेन इम्पैक्ट होगा वो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ के कुछ भागों और पूर्वी राजस्थान के साथ साथ पूर्वी गुजरात में ज़्यादा देखने को मिलेगा। पश्चिमी राजस्थान में हल्की बारिश होगी। सौराष्ट्र कच्छ में भी बारिश की गतिविधियां थोड़ी सी हल्की बनी रहेंगी। दक्षिण भारत में भी बारिश की गतिविधियां अभी भी कमज़ोर बनी हुई हैं। अगले दो दिनों के दौरान, दो या तीन दिनों के दौरान मानसून इस इलाके में रिवाइव नहीं करेगा। हालांकि जो तटीय आंध्र प्रदेश है और तेलंगाना के कुछ भागों में हल्की से मध्यम या एक दो इंटेंस स्पेल हो सकता है। कोस्टल कर्नाटका में भी बारिश की गतिविधियां अच्छी रहेंगी क्योंकि जो एक ट्रफ रेखा दिखाई दे रही है उस इलाके में वो रहेगी और ये जो लो प्रेशर एरिया जब बनता है तो जो मानसून सर्ज है वो एक्टिवेट हो जाती है। इसी तरह से जो कोंकण एंड गोवा में भी काफ़ी अच्छी बारिश रहेगी, खास करके उत्तरी कोंकण एंड गोवा में बारिश की गतिविधियाँ काफ़ी अच्छी रहने वाली हैं। मुंबई और उसके आसपास के इलाकों में भारी से अति भारी बारिश तो नहीं होगी, लेकिन फिर भी कुछ इलाकों में अच्छी बारिश की संभावना है, जिससे एक दो इलाकों में जलभराव की संभावना नज़र आ रही है। और आंतरिक कर्नाटका के साथ साथ रायलसीमा, तमिलनाडु और केरल, इन सारे इलाकों में बारिश की गतिविधियां काफ़ी कमज़ोर बनी रहेंगी। बारिश बहुत हल्की फुल्की रहेगी, पैची रेन रहेगी, कुछ इलाकों में ही बारिश की बौछारें देखने को मिलेगी। कुल मिलाकर मौसम इस इलाके का शुष्क ही बना रहेगा और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में भी मॉडरेट शावर्स हो सकते हैं, लेकिन जो ओवरऑल इंटेंसिटी थी, जो पिछले कई दिनों से आपने देखा था कि भारी बारिश हो रही थी, उसमें कुछ ना कुछ कमी देखने को जरूर मिलेगी। और लक्षद्वीप में अभी भी मौसम बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं हुआ है, मानसून कोई एक्टिव नहीं है। आगे भी इस इलाके में बारिश की संभावना कम ही बनी रहेगी। कुल मिलाकर के साउथ पेनिनसुला में मानसून सबड्यूड ही बना रहेगा और पूर्वी और उत्तर पूर्वी भारत में भी बारिश की गतिविधियां काफ़ी कम रहने वाली है। Skymet Weather में अभी के लिए इतना ही।
मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर रखें नजर।